अब महेंगे दिन खत्म क्योंकि कॉंग्रेस की सरकार करेगी डीजल पेट्रोल सस्ते अब महेंगे दिन खत्म क्योंकि कॉंग्रेस की सरकार करेगी मेरी रसोईगे सस्ती सुनो जी अब विजली बिल होगा कम, क्योंकि विजली मिलेगी एक रुपे प्रती यूनिट, सौ यूनिट तक अच्छा, तो फिर हमारा बोट किसको? हमारा बोट कॉंग्रेस को कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाफ का अरे हमा, अब तो पूरे एक हजार रुपे महिना पेंशन मिलेगी तुमको और भाया, आपके लिए भी आने वाला है नया सवेरा जिसमें मिलेगी निशुलक जमीन और घर बनाने में धाई लाग की सहायता भी और इतना ही नहीं, आपके परिवार को मिलेगा पांच लाग रुपे तक का बीमा और एक्कीस हजार रुपे की प्रसूती सहायता भी और अब हर प्राथ में एक स्वास्त के इंदर पर होगा बड़े से बड़े रोगों का विशेशक्यों द्वारा इलाज तो बोलो हमारा वोट किसको? हमारा वोट कॉंग्रेस को कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का जंदा की उठी आवाज तुशासन से लेंगे राज प्रष्टाचार प्रदेश में अबना चलने वाला है वक्त बदलने वाला है प्रतेक महिलाओं को मिलेगा सुरक्षा कवचवाला स्मार्टफोन और प्रदेश की बेटियों के लिए प्राइमरी से पीएचडी तक की शिक्षा होगी निश्चुल युवाओं के लिए सरकारी नौकरियों में पारदर्शिता व्याबम होगा बन और मिलेगा कारुबार के लिए आसान कर्ज किसानों का कर्जा माफ और होगा बिजली बिल हाफ व्याबारियों को मिलेगी सभी करों के जूट एवं सुर्प में भी होगी कमी मालवास निकली आवास बुंदेल खंड ने किया एलान पघेल कंड ललकारा है निमार ने भी पुकारा है महा कौशल ने दी आवास चंबल ने भी गुहारा है वक्त बदलने वाला है कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का आप देख रहे हैं दखल नियूट चार महा पूर्व बस्तर के जगदलपूर में प्रारम हुई हवाई सेवा पिछले तेड़ महा से बंद है प्रधानमंत्री द्वारा प्रारम की गई हवाई सेवा को एर उरिसा के एक उप्रबंधन ने सरकार की बदनामी का कारण बना दिया है बस्तर में रेल सुबिधा के आभाव के बीच केंदर सरकार ने 36 गड़ में दूसरी हवाई सेवा बस्तर मुख्याले जगदलपूर में प्रारम्भ की थी बस्तर को रायपूर और किसी भी बड़े शहर से जोडने के लिए बस के साथ घंटे के सफर के अलावा और कोई साधन नहीं है डली राज हरा से जगदलपूर तक रेल सेवा के बिस्तार की दिशा में तेजी से काम चल रहा है फिर भी जगदलपूर तक रेल पहुचाने में अभी कम से कम पास साल और लगने वाले हैं ऐसी स्तिती में हवाई सेवा की सुबिधा वस्तर से व्यापार, सरकारी कामकाज और गंभीर मरीजों के लिए वर्दान साबित हुई थी परन्तु एयर उडिसा के चार साजेदारों के बीच खीष्टान और कूप्रबंधन के कारण 160 दिनों में सिर्फ 22 दिन ही ये सेवा काम कर सकी इर्पोर्ट बंद होने के जो हवाई यत्रा बंद हुई है बड़ा ही खेत का और दुखत विशा है ये हमारे बस्तर वासियों के लिए और बस्तर संभाग के सारे हमारे आदिवासी भाई वैपारी मजदूर किसानों के लिए जिनोंने बहुत खुशी तो आई थी कि एक हमारे मरीज हैं या यहां से जो वैपारी गाने यहां से जाने के लिए बड़े उससाहिश्ट थे कि मोदी जी ने इसका शिलानास किया और एर इंडिया एर लाइन्स का जो एर इस्या का जो जो इससे अनुबंद हुआ और उसमें जो है अभी मुझे पता चला है कि उसको ज जाना यह बड़ा ही बस्तर वाच्छियों के लिए बड़ा ही दुखात भीश्ट है उड़ा नियोजना में सरकार ने जो सुविधाएं यहां पर दी हुई है उसके तहट एरपोर्ट का कोई चार्ज नहीं कंपनी को देना पड़ता यात्रियों का जो किराया है उसमें 50% की सफसिटी गॉर्मेंट दे रही है इसके लबा यहां पर टर्मिनल बिल्डिंग के लिए कोई अतरिक्त इनको संसाधन नहीं जुटाने पड़ रहे है और नहीं उसका कोई शुल्क लिया जा रहा है यहां पर एरपोर्ट के लिए जो सिक्यूरिटी और जो दूसरे संसाधन ह यहां पर एरपोर्ट के अधिकारी उनका खर्च जो है वो गॉर्मेंट बियर कर रही है यहां पर जो लैंडिंग और टेकाफ के लिए जो एटीसी और फायर की फेसलेटी मिलने चाहिए वो भी सरकार दे रही है इतनी तमाम सविधाओं के बाद भी अगर कोई सेवा यहां पर नहीं चल पा रही है तो यह निश्यत रूप से कंपनी की कमिया है और जिसको सुधारा जाना चाहिए बस्तर में जो एरपोर्ट है यह सेकंड वर्ल्ड वार के समय का बना हुआ एरपोर्ट है और इसको जो अभी इसका जो आधूनिकी करण किया गया जिसके तहत यहां पर इस एरपोर्ट को मतब चत्यजगड़ का यह दूसरा ऐसा एरपोर्ट है जिसको चत्यजगड़ में कॉमर्शियल लाइसेंस मिला है कॉमर्शियल फ्लाइट यहां से संचालित की जा रही है ऐसी इस्तिति में अब जब चुकी जो खबरें आ रही है कि एर मतब डिजिस पूरी नहीं कर पाई है तो इसके तहर इसको डिबार किया जा रहा है और नए टेंडर की प्रक्रिया प्रारब की जा रही है सरकार ने बस्तर की जरूरत को ध्यान में रखते हुए एयर उडिसा को एयरपोर्ट के मुफ्त इस्तमाल सुरक्षा और फायर सेफटी के व्याय से मुक्त तो रखा ही था साथ ही फ्यूल में भी टेक्स की खासी रियायत दी हुई थी बस्तर के हवाय यात्रियों के लिए यात्रिया व्य यानि टिकेट पर 50 प्रतिशत की सबसीड़ी भी दे रखी थी यानि आधे दर पर बस्तर के यात्री इस यात्रा का लाब उठा रहे थे इन 22 दिनों में 1000 से जादा यात्रियों ने यात्रा भी की अब सरकार ने एयर उडिसा का अनुबंध निरस्त कर दिया है उमीद है कि जल्द ही नए टेंडर होंगे और यह हवाय सेवा सुचारू आप देख रहे हैं दखल्लियों अव्यापम बन अब नोक्रियों में मिलेगी पारदर्शिता हाँ पता है अब करेंगे स्टाटप चालू क्योंकि पूरे चार हजार रुपे महीना सरोजगार सहता जो मिलने वाली है बिल्कुल सही का अब मुझे भी टेंपरेरी समविदा नोकरी की टेंशन खत्म अब मिलेगी पक्की नोकरी और पक्की तनखा और तोर अच्छी सेलरी और जॉब के लिए अब बाहर नहीं जाना पड़ेगा जॉब्स यहीं आएंगे कॉंग्रेस सरकार देगी हमारी तनखा में दस हजार तक का योगदान ये बात तो बोलो यारो तुम्हारा वोट किसको? हमारा वोट कॉंग्रेस को कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का देखो अब मुझे मिलेगा सुरक्षा कवाज वाला स्मार्टफोन स्वाव लंबी महिलाओं का वक्त बदलेगा क्योंकि हमारे सोसायता समू के भी कर्ज होंगे माफ और नए कर्ज में मिलेगी रियायत अरे अब मेरी बेटी की संपून सिक्षा होगी निशुल्क और अब महिला स्वास में आएगी नई क्रांती क्योंकि सेनिटरी नेपकिन होगे निशुल्क प्लग तो बताओ हमारा वोट किसको हमारा वोट कॉंग्रेस को कॉंग्रेस के साथ वक्त है पर्णाव का खुस्सा आता है जब मासूम बच्चियों को हैवानियत से नूचा जाता है खुस्सा आता है जब आए दिन अखबारों में लुटती आबरू का जिकर आता है खुस्सा आता है जब मध्यप्रदेश का नाम महिला अत्याचार में सबसे उपर आता है मैं मध्यप्रदेश की नारी हूँ और अब मुझे भी इस भाज़पा सरकार पर गुस्सा आता है कॉंग्रेस के साथ वक्त है बद्दाफ का गुस्सा आता है जब किसानों के हक का पैसा जन आशिरवात यात्राओं में खर्चो जाता है जब जनता के स्वास्थ का पैसा बड़े बड़े आयोजुन में उड़ जाता है और ए गुस्सा आता है जब बच्चों की शिक्षा का पैसा गलियों में होर्डिंग बनके टंग जाता है जब कर्ज में डूबी हुई सरकार का खजाना विज्ञापनों में खाली हो जाता है मैं मत्यप्रदेश का एक नागरिक हूँ और अब मुझे भी इस विज्ञापनों वाली भाजिपा सरकार पर गुस्सा आता है